Hello everyone, welcome to Home's Kitchen. गर्मी बहुत बढ़ गई है और हम सब कुछ न कुछ ठंडा पीना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही फ़ायदेमंद और झटपट बनने वाली ऐसी रेसिपी जिसको आप बनाकर पूरी गर्मियाँ एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं आज बनाने वाली हूँ aam panna। Aam panna खट्टे मीठे फ्लेवर के साथ बनकर के तैयार होगा। बिल्कुल थोड़े से टाइम में आप इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। बच्चे भी इसको पीकर बड़े खुश होंगे। तो देर किस बात की, चलिए aam panna बनाना शुरू करते हैं। Aam panna बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं चार कच्चे आम। इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसका सारा छिलका उतार लेंगे। आम लेते समय आपने इस बात का ध्यान रखना है कि कच्चे आम अंदर से पके हुए नहीं होने चाहिए। कई बार क्या होता है, आम बाहर से हरे दिखते हैं लेकिन अंदर से वो पीलापन पकड़ जाते हैं। ऐसे में हमारा aam panna अच्छा नहीं बन पाएगा, इसलिए आम हमने पूरी तरह से कच्चा लेना है। जैसे हमने लिया है, ये देखिए इसका छिलका भी कितना मुश्किल से उतर रहा है। आम को हमने पील कर लिया है। अब हम इस तरीके से इसको पीसीज में कट कर लेंगे। इस तरीके से हमने इसको रफली चॉप कर लेना है। आम का सारा पल्प हम इस तरीके से काट लेंगे और जो ये कर्नल्स हैं इनको हम हटा देंगे। कच्चे आम को हमने काट करके तैयार कर लिया है। ये देखिए हमने इनको बिल्कुल रफ पीसेस में काटा है। अब हम एक पैन लेंगे और सारे आम को इसमें डाल देंगे। डेढ़ कप हम इसमें पानी डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर सॉफ्ट होने तक इसको बॉईल करेंगे। आम को बॉईल होते हुए सात से आठ मिनट हो गई हैं। अब हम चेक कर लेते हैं हमारे आम की कंडीशन क्या है। ये देखिए आम हमारे पूरी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसका ठंडा होने का वेट करेंगे। कच्चे आम का पल्प पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और पूरे पल्प को इसमें डाल देंगे और एक कप हम इसमें पानी और डाल देंगे। दो कप भर के हम इसमें चीनी डालेंगे। पंद्रह से बीस ग्राम्स यहाँ पर मैंने लिया है पुदीना। aam panna में पुदीना बहुत बढ़िया फ्लेवर देता है और गर्मियों में बहुत फायदे भी देता है। अब हम अच्छे से लिड लगाकर इसको ग्राइंड कर लेंगे। आम और पुदीने को हमने ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए कलर कितना अच्छा आया है। अब हम एक स्ट्रेनर लेंगे और पूरे पल्प को छान लेंगे। एक स्पून की हेल्प से हम इस तरीके से इसको हिलाते हुए छान लेंगे अच्छे से, जिससे इसके सारे रेशे निकल जाएँगे और एकदम टेस्टी वाला हमारा aam panna बन करके तैयार होगा। पल्प को हमने छान लिया है। ये देखिए इतने सारे रेशे इसके इकट्ठे हो गए हैं, इनको हम हटा देंगे। आम पल्प को हमने अच्छे से छान लिया है। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब दो कप पानी हम इसमें और डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब हाफ स्पून हम इसमें काला नमक डालेंगे हाफ़ स्पून हम इसमें सादा नमक डालेंगे। डेढ़ स्पून यहाँ पर मैंने डाला है भुने हुए जीरे का पाउडर और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। aam panna कंटेंट बन करके तैयार है। ये जो हमारा आम कंटेंट बना है, ये एक लीटर के करीब है। इसमें दो लीटर पानी हम और ऐड करेंगे। बाकी का दो लीटर पानी आप साथ में चाहे तो आप साथ में भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपने बाद में डालना है, जब आपने पीना हो आप तब भी डाल सकते हैं। हम इसको एक जार में डालकर फ्रिज में स्टोर करके रख देंगे और जब हमने सर्व करना होगा तब एक गिलास में हाफ़ कप हम इसमें ये आम कंटेंट डालेंगे और बाकी का पानी ऐड करके सर्व कर देंगे। तो aam panna बन करके तैयार है। यकीन मानिए ये बड़ा ही टेस्टी बनता है। आप इसको इंस्टेंट भी बनाकर पी सकते हैं। आप चाहें तो इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। आप कम से कम इसको दो से तीन महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन आप इसको तीन महीने तक स्टोर करके रख ही नहीं पाएंगे क्योंकि ये इतना टेस्टी बनता है कि बार बार पीने का मन करता है। आप भी इस तरीके से aam panna ज़रूर बनाना। यकीन मानिए ये बड़ा ही टेस्टी बनता है। आप इसको बार बार बनाकर पियेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक गुड बाय, टेक केयर।